आज हम डिस्कस करने वाले हैं इतिहास की आधुनिक अवधारणा के बारे में, यानी कि मॉडर्न कॉन्सेप्ट ऑफ हिस्ट्री के बारे में। दोस्तों, आज हम जो पढ़ रहे हैं, मैं ऑडियो सीरीज आपके सामने लेकर आया हूँ बीएड सेकंड सेमेस्टर में जो टीचिंग ऑफ हिस्ट्री है उससे संबंधित और इतिहास का सब्जेक्ट हम पढ़ रहे हैं। इनमें इतिहास की आधुनिक अवधारणा की जो संक्षिप्त व्याख्या है उसके बारे में बात कर रहा हूँ, आप सिर्फ सुनते जाइए। पहले बात करें कि 19वीं शताब्दी के अंतिम चरण, मतलब कि 19वीं शताब्दी के लास्ट लास्ट में, 20वीं शताब्दी के प्रारंभ में जब विज्ञान का बहुत ज़्यादा क्या हो गया था कि बोलबाला हो गया था। इस कॉन्सेप्ट को हम समझते हैं कि नाइनटीन सेंचुरी के बाद ट्वेंटी सेंचुरी आती है और मतलब 19वीं शताब्दी के लास्ट लास्ट में यानी 20वीं शताब्दी स्टडी होती है, तब जाकर क्या होता है कि साइंस का बहुत बोलबाला था, मतलब कि साइंस विज्ञान बहुत चरम पर था, उत्कर्ष की ओर था। तब इतिहास को समाज के सच्चे विज्ञान के रूप में देखा जाने लगा था और उस समय समाज में इतिहास को भी थोड़ी तवज्जो दी जा रही थी और उनको माना जाता था कि जो इतिहास है ये भी क्या है, एक प्रकार का विज्ञान है। और इसमें क्या होता है कि केवल इतिहासकारकों ने नहीं, वरन देख सके तो राजनीति शास्त्रियों ने और पॉलिटि पॉलिटी जो पॉलिटिकल साइंस जो पढ़ाते हैं वो, और दार्शनिकों ने दार्शनिकों ने यानी कि फिलोसोफर ने भी इस विज्ञानों के विज्ञान का अध्ययन करना प्रारंभ कर दिया। फिर भी इतिहास की प्रकृति के विषय में विवाद कुछ बना रहा। कुछ विद्वानों ने इतिहास को कारण तथा कार्य कारण भाव का सूचक माना गया। इसके जस्ट अपोजिट देखे जाए तो दूसरे विद्वानों ने इतिहास को समाज के सच्चे विधान या विज्ञानों के विज्ञान के रूप में देखा। आज कोई भी इस बात से सहमत नहीं होता है कि इतिहास अलौकिक शक्तियों के हस्तक्षेप से प्रभावित होता है। अब सामान्यतः यह विश्वास किया जाने लगा कि इतिहास को उन्हीं विधियों का अनुसरण करके समझा जा सकता है जिनका अनुसरण भौतिक तथा सामाजिक वैज्ञानिक करते हैं। इसी कारण आज इतिहास को उस अध्ययन क्षेत्र के रूप में देखा जाता है जो वास्तविकता का वर्णन करता है। इस अध्ययन क्षेत्र में वैज्ञानिक विधि का प्रयोग करके ही वास्तविकता की क्या की जाती है, खोज की जाती है, रिसर्च किया जाता है। आज दोस्तों क्या है, इतिहासकारक इतिहास का निर्माण करने के लिए सर्वप्रथम तथ्यों यानी कि फैक्ट का संग्रह करते हैं और इसके उपरांत वह उन तथ्यों का सत्यापन यानी वेरिफिकेशन भी करते हैं। तथ्यों का सत्यापन और उसके समक्ष एक गंभीर समस्या उत्पन्न कर देता है। अब समस्या उनके सामने यह है दोस्तों कि अतीत के अवशेष जो कुछ बचे हैं उनके समक्ष परिवर्तित तथा विकृत रूप में आते हैं। जैसे कोई चीज भी देखेंगे तो जैसे सपोज that कोई समाधि देखी या कोई पिरामिड देखा या फिर आपने कोई ताजमहल देखा या कोई पुरातात्विक चीज देखी, तो वो पुरातात्विक चीज या कोई ताजमहल या फिर कोई खंडहर <coughs> के रूप में दिखाई देता है। कोई किला देखा तो किला जो उसके वर्तमान स्वरूप को क्या कर रहा है कि पहले जो बना होगा बहुत अच्छा बना होगा, लेकिन धीमे धीमे क्या होने लगा कि उसमें विकृति आने लग गई, मतलब कि खंडन होने लग गया और उसको, उसके सामने यानी वैज्ञानिकों के सामने समस्या आने लग गई कि यार इसको ये बनाया गया था तो कब बनाया गया था और ये विकृत रूप में आ गया मतलब इसकी विकृति हो गई है, टूट चुका है। वो परिवर्तित रूप, अवशेष जो आ रहे हैं अतीत के अवशेष, वो परिवर्तित और विकृत रूप में आते हैं। अब लेकिन आधुनिक युग ने ऐसा साधन उपलब्ध करा दिया, यानी कि साइंस उपलब्ध हो गया है, कार्बन चौदह की विधि से हम क्या कर सकते हैं, इनके परिवर्तित एवं विकृत रूप के होते हुए भी इतिहासकारक क्या करते हैं, इतिहासकार वास्तविकता को खोजने में सफल हो जाता है। परंतु जब अतीत के लिखित अभिलेखों, प्रतिवेदनों आदि के द्वारा इतिहास का निर्माण किया जाता है, तब उसे तथ्यों के सत्यापन में कठिनाई की अनुभूति करनी पड़ती है। उन अभिलेखों, प्रतिवेदनों आदि की विषय वस्तु माना जाता है कि अविश्वसनीय हो सकती है। उस समय इतिहासकार को दूसरी लिखित सामग्री अथवा अन्य प्रमाणों का प्रयोग करना पड़ता है, तभी वो वास्तविकता को प्रस्तुत करने में समर्थ हो सकता है। परंतु ऐसा करना सभी क्षेत्रों में संभव नहीं है, क्योंकि उनसे संबंधित दूसरी अन्य सामग्री एवं प्रमाण प्राप्त नहीं होते। आगे की बात करें कि जब इतिहासकारक, जो इतिहासकार है उनको वो क्या करते हैं कि तथ्यों की विश्वस, विश्वसनीयता का निर्धारण कर लेता है। तब उसके बाद वह तथ्यों को उनके महत्व के अनुसार वर्गीकृत अलग अलग <clears throat> डिफाइन करता है और उसके उपरांत वह वर्गीकरण की शुद्धता का सत्यापन करता है। ऐसा करने में वह कल्पना तथा पूर्व धारणाओं का प्रयोग करता है। इनका प्रयोग करना उनके लिए अनिवार्य है। यहाँ इतिहासकार का काल्पनिक होने का अर्थ यह नहीं है कि वह तथ्यों का आविष्कार करे, परंतु उसकी कल्पना उसके स्रोतों द्वारा प्रदान की जाने वाली सूचनाओं से बंधी होती है, अतः यह घटनाओं का आविष्कार नहीं कर सकता। कल्पना तथा पूर्व धारणाओं के प्रयोग के कारण ही एक प्रसिद्ध विद्वान है जिनका नाम है गेटे। गेटे ने कहा था कि इतिहास की समय समय पर पुनः रचना की जानी चाहिए, क्योंकि प्रत्येक संतति नवीन रुचियों और वस्तुओं को नवीन ढंग से देखने और उनके प्रति नवीन दृष्टिकोण लेकर आती है। ये नवीन दृष्टिकोण एवं रुचियां ही पूर्व धारणाएं कहलाती है। अतः इन पूर्व धारणाओं से प्रभावित इतिहास को वास्तविकता पर पहुंचाने के लिए समय समय पर उनकी पुनर्रचना करना अनिवार्य है। अंत में इतिहासकार वर्गीकृत तथ्यों का विश्लेषण करके एक सामान्य सिद्धांत का निर्माण करता है और इससे स्पष्ट हो जाता है कि आधुनिक धारणा के अनुसार इतिहास समाज का एक सच्चा विज्ञान है जो मानव समाज की विवेचना वैज्ञानिक विधि से करता है।